हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ ऐसी चटनी की recipe शेयर कर रही हूँ जिसे एक बार बनाओगे तो बार बार बनाना चाहोगे। इतना स्वादिष्ट ये चटनी बन के तैयार होती है जो छोटों से लेके बड़े को खूब पसंद आएगा। ये रोटी, पूड़ी, दाल, चावल किसी के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए। तो इस चटनी को बनाने के लिए मैंने लाल लाल पके टमाटर को अच्छे से धो के रेडी कर लिया है और इस तरह से इसका टमाटर के हार्ड पार्ट्स को इस तरह से कट करके निकालना है और इस तरह से इसको कट करके तैयार कर लीजिए। हार्ड पार्ट्स को निकालने से क्या होगा, ये जल्दी से पक के तैयार हो जाता है। हार्ड पार्ट्स में थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है, तो इस तरह से इसका हार्ड पार्ट्स रहता है ना, उसको कट करके निकाल लीजिए। आप चाहो तो इसको बारीक बारीक टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं जिसे पकने में और आसानी हो। मैंने इस तरह से इसको बड़े मीडियम साइज के टुकड़ों में कट करके तैयार कर लिया है। सभी इस तरह से मैंने सभी टमाटर को कट करके तैयार कर लिया है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। इस तरह से मैंने मीडियम साइज के कट करके तैयार कर लिया। फिर एक कढ़ाई लेना है और इसमें दो बड़े चम्मच तेल गरम करने के लिए रख देना है। तेल के गर्म होने के बाद एक चम्मच इसमें राई डाल देना है, जो सरसों बोलते हैं ना, उसको एक चम्मच डाल देना है। इस तरह से राई के थोड़ा सा चटकने के बाद इसमें बारीक एक बड़े साइज के प्याज को मैंने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर कर डाल दिया। आप चाहो तो इसको बारीक टुकड़ों में भी कट करके डाल सकते हैं। और दो से तीन हरी मिर्च को मैंने इस तरह से बीच से कट कर लिया है और इस तरह से मैंने डाल दिया। आप चाहो तो इसको बारीक टुकड़ों में डाल सकते हैं। ये बच्चे मेरे घर चटनी बहुत पसंद करते हैं, इसलिए ना मैं इस तरह से मिर्ची को बारीक करके नहीं डालती हूँ। इसमें खूब सारी कड़ी पत्ता डाल देना, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अच्छे से एक से दो मिनट चला लीजिए। हल्का सा कलर चेंज होने के बाद इसमें खूब सारी मेथी डाल देना, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अभी मार्केट में मेथी भी बहुत आ रहे हैं, तो इस तरह से आप इस टमाटर की चटनी में मेथी डालना, मेथी डालने से बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो इस तरह से दो से तीन मिनट इसको भी अच्छे से चला लीजिए और इसमें जो कलर चेंज होने के बाद जो टमाटर कट करके रखे ना, उसको इस तरह से डाल दीजिए और और अच्छे से मिलाते हुए इसको इस तरह से पका लेना है। दो से तीन मिनट इसको ढक देना है ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। दो से तीन मिनट में अच्छे से ये इस तरह से चेंज हो जाता है। इसमें खूब पानी निकलता है, तो इसको ढक ढक के पकाने से ये टमाटर बहुत ही जल्दी पक के तैयार हो जाता है और हमारा चटनी बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। ये इस तरह से हल्का सा पक जाने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालते और अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। इस चटनी में मसाले ही ज़्यादा नहीं लगते हैं और इसको खट्टा मीठा टेस्ट देने के लिए इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच इस तरह से शक्कर डाली। ये ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हैं। शक्कर डालने से चटनी का स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। टमाटर का खट्टापन और हल्का सा मीठा बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इस तरह से आप इस चटनी को बना के रेडी कर सकते हैं। एक से दो मिनट और ढक देना है ताकि जल्दी से पक के रेडी हो जाए। ये चटनी को मैं बच्चे के लंच बॉक्स में भी रोटी पराठे के साथ दे देती है तो उन लोग बहुत ही अच्छे से खा के आ जाते हैं। तो इस तरह से आप भी दे सकते हैं। इस तरह से दो से तीन मिनट में हमारा टमाटर की चटनी बहुत ही अच्छे से पक जाता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो इस recipe को ट्राई ज़रूर करना। इस तरह से हल्का सा ठीक होने के बाद हमारी चटनी तैयार है। इसमें धनिया पत्ती डालें और इसको रोटी, पूड़ी, दाल, चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद, अच्छे से पक जाने के बाद इसको प्लेट में निकालिए और इसको रोटी, पूड़ी, दाल, चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते। इससे पहले भी मैंने टमाटर की एक और चटनी की recipe शेयर की थी, तो उसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं, या मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। इसी तरह नए नए recipe मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके daily new recipe देख सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.